ओम धन्वंतरय नमः। All India Ayurveda PG entrance test 2023 31 of July को होने वाला है। आयुर्वेद के कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उसमें dravyaguna का क्वेश्चन तो निश्चित आता है। तो dravyaguna में भी द्रव्यों का पर्याय, द्रव्यों का Prayojyanga, द्रव्यों का आइडेंटिफिकेशन, इसको ही लेके मेनली क्वेश्चन आता है। तो आज हम कुछ इम्पोर्टेंट ड्रग्स, तो उनका पिक्चर, उनका आइडेंटिफिकेशन, उनका सिनोनिम्स, उनका यूजेबल पार्ट्स और चरकोक्त कौन से महाकषाय में हो रहा, उसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहला द्रव्य है अश्वगंधा। तो ये फोटो को आप देख सकते हैं। तो उसका साइंटिफिक नेम जो है वो इठानिया सोमनिफेरा है। उसका फैमिली है सोलानासी फैमिली। इसको इंडियन जिनसेंग भी कहते हैं। और अभी हम उसके जो पिक्चर है और उसका जो सिनोनिम्स हमने राइट साइड में लिखे हैं तो उसको मिला के ही हम पढ़ेंगे। सपोज उसका नाम है बाजीगंधा, तो उसका नाम अश्वगंधा है, उसका नाम बाजीगंधा है। अश्व का सिनोनिम है बाजी। तो अश्वगंधा का मूल जब कच्चा होता है, आर्द्र होता है, तो उस समय उससे अश्व का गंध आता है, इसलिए उसका नाम है अश्वगंधा और बाजीगंधा। उसका जो पत्र है वो बराह के कर्ण जैसा, इसलिए उसको बराह कर्णी कहते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो पत्ता है ये बराह के कर्ण जैसा शेप है उसका, तो इसलिए उसका नाम हुआ बराह कर्णी। कुष्ठगंधिनी, ये अश्वगंधा का मूल जब सूख जाता है उससे कुष्ठ, जो एक साउसुरिया लाप्पा करके एक ड्रग्स आप पढ़े होंगे है ना, तो उस कुष्ठ का जो गंध है वही गंध आता है शुष्क अश्वगंधा मूल से। आर्द्र अश्वगंधा से आता है अश्व के गंध, शुष्क अश्वगंधा मूल से आता है कुष्ठगंध। और ये बहुत ज़्यादा बलवृद्धि कारक है और बृंहण कारक भी है, तो इसलिए उसको बरदा बलदा कहते हैं। और इवन इनफर्टिलिटी में भी इसको यूज़ किया जाता है, तो इसलिए उसका नाम है बरदा और बलदा। चरकोक्त महाकषाय में बल्य और बृंहणीय महाकषाय में अश्वगंधा रहा। Prayojyanga है उसका मूल। इसका जब आप फल का देखेंगे, पिक्चर देखेंगे, तो उसमें आपको मिलेगा वो देखने के लिए एग्जैक्टली चेरी के जैसा है, है ना, तो इसलिए उसको विंटर चेरी भी कहते हैं अश्वगंधा को, विंटर चेरी, ठीक है।
नेक्स्ट is पाठा, सिजाम्पलस पेरियरा। फैमिली है उसका मेनिस्पर्मासी फैमिली, मेनिस्पर्मासी, ठीक है। तो इसके फोटो को आप देखो तो इसका सबसे पहला Paryaya जो है वो है अविद्ध करनी। कोई भी प्लांट का जब हम उसके पत्र को देखते हैं तो उसका जो पेटियोल है वो लगा रहता है एक कॉर्नर में, है ना। और लेकिन यहाँ पर क्या हुआ ना, यहाँ पर ये एक पत्र है और उसके पीछे से ये लगा है, यहाँ पर कोई कट नहीं है, यहाँ पर कोई एंगल उसने क्रिएट नहीं किया है, इसलिए उसका नाम है अविद्धकर्णी। ये कर्ण जैसा है, यहाँ पर कोई कट नहीं हुआ, पीछे से ये लगा हुआ है, इसलिए उसका नाम है अविद्धकर्णी। इसका नाम अम्बष्ठा है। बरतिक्ता, तिक्त रस प्रधान है ये, तो बरतिक्ता, तिक्त रस द्रव्य के अंदर ये श्रेष्ठ है, तो बरतिक्ता। पिल्लू फला, तो पिल्लू के फल जैसा है देखने के लिए, इसका जो फल है वो पिल्लू के फल जैसा देखने के लिए है, इसलिए उसको पिल्लू फला कहते हैं। इसको पापचलिका भी कहते हैं। जब आप ज्वरहर महाकषाय पढ़ते हैं तो उसमें, सॉरी, तो आप जब ज्वर चिकित्सा पढ़ते हो तो वहाँ पर जब ज्वरी के लिए शाक का निर्देश करते हैं आचार्य चरक, तो वहाँ पर वो कहते हैं कि पटोल पत्र सफलम कुलकम पापचेलिका, तो वो पापचेलिका जो है वो पाठा है। स्तन्य शोधन महाकषाय में पाठा सुरदारु आदि, तो वो पाठा है, तिक्तरस प्रधान है, स्तन्य शोधन किया है ना। और संधानीय महाकषाय में भी है ये, तो स्तन्य शोधन, ज्वरहर और संधानीय महाकषाय में रहा। और इसका Prayojyanga जो है वो भौमिक कांड है, भौमिक कांड, ठीक है। नेक्स्ट गुड़ुची, टिनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया, ये सभी घरों में सभी लोगों के पास परिचित है और जो लोग भी कुछ नहीं जानते थे या अश्वगंधा गुड़ुची आदि को कोरोना ने बहुत अच्छे से परिचित करा दिया है। तो टिनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया जो है उसका जो फैमिली है वो है मेनिस्पर्मासी फैमिली, पाठा का कुल है इसका। तो इसका फोटो आप देखो तो इसका पत्र जो है वो हार्ट शेप्ड है, इसलिए उसको कॉर्डिफोलिया कहा गया। चक्र लक्षणिका, तो इसका जब हम ट्रांसवर्स सेक्शन करते हैं तो ये जो है वो चक्र जैसा दिखता है, इसलिए उसको कहते हैं चक्र लक्षणिका। छिन्न रुहा, छोटा सा कट करके उसको अगर हम कहीं पर लगा देते हैं, डाल देते हैं जमीन पर, तो एक नया प्लांट हो जाता है, इसलिए उसका नाम है छिन्नरुहा छिन्नोद्भवा। उसी का नाम है अमृता, रोग होने नहीं देगा ये, तो रोग नहीं होगा तो मरेंगे नहीं, अमृता है ये। तो ये बहुत अच्छा इम्यूनोमॉड्यूलेटर है।
जब हम पढ़ते हैं वयस्थापन महाकषाय, सबसे पहला द्रव्य जो है वो अमृता और सबसे अंतिम द्रव्य जो है वो है पुनर्नवा, ठीक है। और इसी का नाम है तंत्रिका। जब आप गुड़ुची का सार, गुड़ुची का सत्व निकालते हैं, गुड़ुची सत्व है ना, तो उस समय आप देखेंगे जब उसको सत्व को निकालेंगे तो वो बहुत ज़्यादा फाइबर्स है उसके अंदर, है ना, तो धागे जैसा, तो उसको कहे तंत्रिका, ठीक है। और वत्सादनी उसका एक सिनोनिम है, और कुंडलिनी, कुंडलिनी शब्द जो है वो मेनली जो एक चक्र है ना, तो उसके लिए ही कहा जाता है। तो ये चक्र जैसा है इसलिए उसको कुंडलिनी कहे। तो महाकषाय में स्तन्य शोधन महाकषाय में रहा, ये वयस्थापन में रहा, तृष्णा निग्रहण क्योंकि ये पित्त शमन करता है तो तृष्णा निग्रहण में भी रहा और तृप्तिघ्न में भी रहा, ठीक है, क्योंकि ये अग्निदीपन भी करता है तो तृप्तिघ्न में रहा। तो Prayojyanga उसका भौमिक कांड है, पाठा जैसा, ठीक है। नेक्स्ट देखो कर्कट श्रृंगी, तो पिस्टासिया इंटीजेरिमा, और उसका फैमिली जो है वो है अन्नाकार्डियासी फैमिली, कर्कट श्रृंगी। तो इसके नाम से ही पता चलता होगा। तो श्रृंगी मीन्स उसका Prayojyanga होगा श्रृंगाकार कोश और कीटगृह। तो इसके फोटो आप देख सकते हो। तो अगर प्लांट का फोटो आया होगा और आपने देखे होंगे 2021 में आया था, पिक्चर आया था, और उसी से ही आपको आइडेंटिफाई करना था प्लांट क्या है, ड्रग है वो। तो यहाँ पर उसका पत्ता है और यहाँ पर उसका जो श्रृंगाकार कोश है, तो उसका जो सिनोनिम है, इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स जो कि you can expect in your exam, that is कुलीर विषाणिका, है ना। तो विषाण इस श्रृंग, श्रृंग का ही सिनोनिम है विषाण, तो कुलीर विषाणिका कर्कट श्रृंगी का नाम है कुलीर विषाणिका। उसी का नाम है बकरा और चक्रा। तो ये उसका श्रृंगाकार कोश है, आप देख सकते हो। तो ये बकरा है मीन्स टेढ़ा, it's not straight, तो बकरा है। और ये टेढ़ा तो है पर कैसा टेढ़ा हो रहा है ना, स्पाइरल जैसा, इसलिए उसका नाम है चक्रा। देख सकते हो आप यहाँ से। तो इसका जो एक टेंडेंसी रहता है ऐसे स्पाइरल होके आने का, इसलिए उसको चक्रा कहे। स्ट्रेट नहीं है, टेढ़ा है, इसलिए उसको बकरा कहे। तो याद रखना, चक्र लक्षणिका जो है वो गुड़ुची है, चक्रा जो है वो कर्कट श्रृंगी है, ठीक है। और नेक्स्ट देखो अजश्रृंगी, तो अज के श्रृंग जैसा है ये, तो इसलिए उसको अजश्रृंगी कहे। और महाकषाय में आचार्य चरक ने उसको कासहर और हिक्का निग्रहण में रखे। इसके साथ आपको याद होगा आपने बाल चतुर्भद्रा पढ़े होंगे, तो बाल चतुर्भद्रा जो है वहां पर भी 4 ड्रग्स में से ये एक है कर्कट श्रृंगी, इसको याद रखना, ठीक है। और उसका Prayojyanga जो है श्रृंगाकार कोश और कीटगृह है।
नेक्स्ट is कुटकी, पाइक्रोराइजा कुरु। इसका साइंटिफिक नेम है पाइक्रोराइजा कुरु। ये भी एक बहुत ही यूजेबल प्लांट है, है ना। और ये उसका जो फैमिली है वो है स्कॉफुलारियासी। कुटकी का फैमिली है स्कॉफुलारियासी, ठीक है। तो इसका आप फोटो देख सकते हो। तो इसमें देखो जैसे इसका भी जो Prayojyanga है वो है भौमिक कांड और मूल है। तो उसके कांड को आप देखो तो ये जैसे दिख रहा है जैसे मत्स्य के ऊपर जो उसका स्केल से लगे हुए, तो ऐसा ही वो दिख रहा है, ठीक है। तो ये आप देखो इसका नाम है मत्स्य सकला। तो देखो यहाँ पर तो मत्स्य के ऊपर जैसे छिलका लगे हुए हैं तो ऐसे ही ऊपर से वो दिखता है, इसलिए उसका नाम है मत्स्य सकला। तो ऐसे ही आपने एक कुष्ठ में पढ़े है ना, यत मत्स्य सकलोपमा, क्योंकि वहां पर भी स्किन जो है वो ऐसे ही हो जाता है, इसलिए उसका नाम है एक कुष्ठ में उन्होंने कहे यत मत्स्य सकलोपमा, ठीक है। और इसको भी चक्रांगी कहे, कुटकी को कहे चक्रांगी, ठीक है। तो क्योंकि इसका भी क्रॉस सेक्शन करते हैं तो वो भी चक्राकार दिखता है, तो चक्रांगी। चक्र लक्षणिका जो है वो गुड़ुची था, चक्र लक्षणिका। चक्रा जो है वो कर्कट श्रृंगी है और चक्रांगी जो है वो कुटकी है। कांडरुहा, छिन्नरुहा छिन्नोद्भवा गुड़ुची है, ये कांडरुहा है। इसके कांड को लेके हम कहीं पर मिट्टी में उसको लगा देंगे तो ये नया प्लांट हो जाता है, तो कांडरुहा, ठीक है। और ये सतपर्वा, क्योंकि इसमें बहुत सारे पर्व होते हैं इसलिए उसका नाम है सतपर्वा। आप सोम के बारे में पढ़ते हो तो वो पंचदश पर्व विशिष्ट है और कुटकी जो है वो सतपर्वा है, ठीक है। और इसको आचार्य चरक ने भेदनीय महाकषाय में रखे, लेखनीय महाकषाय में रखे, स्तन्य शोधन में रखे कुटकी को। और इसका Prayojyanga है भौमिक कांड और मूल कुटकी। इसका प्रधान काम जो है पित्त विरेचन है, पित्त विरेचन, ठीक है। कटु पौष्टिक है ये। नेक्स्ट is आरकबध। तो कासिया फिस्टुला सारे रोगों को बद्ध करते हुए आरोग्य प्रदान करता है ये कासिया फिस्टुला। फैमिली है उसका लेगुमिनसी। इस प्लांट को आप देखो कितना बढ़िया फूल है उसका, पूरा येलो कलर का है, ठीक है। तो इसको कर्णिकार भी कहते हैं, कनेर का पुष्प जैसा येलो है ये और दूर से दिखता है ये, इसलिए उसको कहते हैं राजा वृक्ष। वृक्षों के अंदर ये राजा है, बहुत सुंदर सौंदर्य वर्धन करता है ये। और स्वर्ण जैसा येलो है तो सुवर्ण का स्वर्ण भूषण इसका सिनोनिम से। दीर्घ फल, इसके फली को आप देख सकते हो, है ना। लेगुमिनसी फैमिली के सारे द्रव्य फली के अंदर ही रहते हैं, उसके सीड्स। तो ये दीर्घ फल है और चतुरंगुल है ना, तो हर चार चार अंगुल डिस्टेंस में ही उसका पर्व रहता है, ठीक है। तो इसको चतुरंगुल कहते हैं। तो व्याधिघात, क्योंकि ये बहुत अच्छा विरेचन करता है, कफशामक होता है। बच्चों में ही इसको विरेचन के लिए देते हैं। 4 साल से 12 साल तक के बच्चों को सुश्रुत कहते हैं कि 12 साल तक है, चरक कहते हैं 4 से 12, ठीक है। तो अगर किसी का पेट साफ हो जाता है, कोष्ठ शुद्धि हो जाता है, अग्निदीपन हो जाता है, तो उसका आधा रोग तो वहीं ठीक हो जाता है। तो व्याधिघात इसका नाम है। कृतमाल, इसका जो पुष्प है वो ऐसे टंगे रहते हैं जैसे कि किसी ने माला बना के दिया है, तो इसलिए उसका नाम है कृतमाल और इसी का ही नाम है संपाक, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सिनोनिम से अरगबद का। तो इसको आचार्य चरक ने कुष्ठघ्न महाकषाय में रखे। इवन आपने जब चरक सूत्र 3 पढ़ते हो तो वहां पर एक आरकबधादि लेप है, है ना। तो आरकबधादि लेप में आरकबध काकमाची और अश्वहन पत्र रहा था, है ना। तो ये कुष्ठघ्न है, कंडुघ्न है और विरेचन पग है। Prayojyanga उसका फलमज्जा भी है और पत्र भी है। आचार्य सुश्रुत ने जब इसके विरेचन के बारे में बता रहे हैं कि कौन से द्रव्य का कौन सा पार्ट लेते हैं, तो वहां पर सुश्रुत कहते हैं कि आरकबध जो है वो उसका फल भी लेते हैं, उसका पत्र भी लेते हैं। अंथ्राक्विनोन, इसका जो अंथ्राक्विनोन तत्व है, केमिकल कंपोजिशन है, वही विरेचन कराता है। Next is your Ashoka, Saraca Ashoka, Leguminosae family, ठीक है। तो इसका नाम अशोक है, तो शोक का अर्थ क्या है? दुख, कष्ट। तो वेदना स्थापन महाकषाय में ये रहा। उसका जो पत्र है वो ताम्रवर्ण का है, इसलिए उसको ताम्रपल्लवक है। कि ये जो पत्ता आप देख रहे हो तो ये तो सारे पक्व पत्र है, तो जो नए नए पत्ते, इवन आप इसको देखो, है ना, तो थोड़ा सा ये कप्पर कलर के हैं, और जो तो एकदम नया पत्ता है वो एग्जैक्टली ताम्र जैसा देखने के लिए होता है, ठीक है। और हेम पुष्प, इसी का ही सिनोनिम है अशोक का। इसका एक केमिकल कंपोजिशन है जिसका नाम हेमाटॉक्सिलिन है, ठीक है। वेदनास्थापन महाकषाय में रहेगा अशोक। Prayojyanga है उसका कांडत्वक, बीज और पुष्प, यह अशोक का Prayojyanga है। नेक्स्ट is बासा, आधा तोड़ा भासिका। तो इसके आप फोटो को देख सकते हो। तो इसका जो पुष्प है वो सिंह के मुख जैसा, सिंह का मुख जैसे खुला हुआ है, तो ऐसे ही उसका पुष्प है, देखो, तो इसलिए उसका नाम है सिंहास्य, ठीक है। और बाजी दंत जैसा श्वेत वर्ण का है उसका पुष्प, इसलिए उसका नाम है बाजी दंत। बाजी गंध जो है वो अश्वगंधा है, बाजी दंत जो है वो बासा है। भीषक माता, भीषक के माता मीन्स ऐसे कुछ रोग है जिसके लिए बासा एक बहुत ही उपयोगी औषध है।
ठीक है, जैसे कि कास है, रक्तपित्त है, है ना, शोष है, तो उसके लिए बासा बहुत ही यूजफुल है। तो इसको भिषक माता कहे। ठीक है, आटरुषक इसी का नाम है, इसी का नाम वृष है। तो वृष क्यों? क्योंकि बासा से बहुत ज़्यादा अमाउंट में मधु निकलता है, तो मधु का वर्षा होती है इससे, मीन्स बहुत ज़्यादा मधु इससे मिलता है, तो इसलिए उसको कहते हैं वृष। तो वर्षा, मधु का वर्षा से ये शब्द लिया गया वृष। तो इसका Prayojyanga जो है वो मूलपत्र पुष्प है। और इवन आपको क्वेश्चन में आप कभी कभार देखे होंगे, जैसे एक लाइन आता है बासया विद्यमानाया आशया जीवितस्य च, किस किस के लिए? रक्तपित्त क्षयी क्यासी किमर्थम अवसीदति। रक्तपित्त रोगी, क्षय रोगी और श्वास रोगी, शोष रोगी, है ना, तो इन लोगों को विषादग्रस्त होने की जरूरत नहीं है, इनको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है अगर उनके पास बासा उपलब्ध है। ठीक है, तो इनका Prayojyanga जो है मूल, पत्र और पुष्प। नेक्स्ट है सर्पगंधा, रावल्फिया सर्पेंटिना। इसका जो फैमिली है वो है आपोसिनासी फैमिली। ठीक है, कुटज, करवीर, सर्पगंधा आदि, तो इन सब का जो फैमिली होता है वो होता है आपोसिनासी फैमिली। तो इसका जो Prayojyanga है ये मूल है। तो उसका मूल ऐसे देखने के लिए आप देख सकते हो, ऐसे है सर्पगंधा का मूल और ये उसका पत्र है, ये उसका पुष्प जो कि रेड और व्हाइट कलर का कॉम्बिनेशन में है, कुछ रेड है कुछ व्हाइट है। ठीक है, तो ऐसे है सर्पगंधा। और धवल बिटप इसका नाम है, धवल बिटप। तो धवल बिटप इसलिए है क्योंकि सर्पगंधा को लेने से मन और शरीर का शुद्धि हो जाता है। कैसे हुआ ना, सर्पगंधा जो है निद्रा जनन है, है ना, और जब हम सोते हैं हमको नींद आती है, या जब हम सोते हैं तो हमारा बॉडी एंड माइंड दोनों को रेस्ट मिलता है, दोनों रिफ्रेश हो जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए उसका नाम धवल बिटप हुआ क्योंकि मन और शरीर को ये बहुत ही रिलैक्स फील कराता है, इसलिए उसको धवल बिटप कहे। ठीक है, चंद्रमार, तो चंद्र शब्द यहाँ पर मन के लिए आता है और मन जो है जब हाइपर एक्टिव होता है, जैसे कि स्क्रीन वर्क जो लोग ज़्यादा करते हैं उनको स्लीपलेसनेस होता है। तो क्यों? क्योंकि उनके मन के चंचलता प्लस मन में वायु वृद्धि हो गया, तो उस मन का जो चंचलता है, व्यग्रता है, उसको रोकता है और एक सुखद निद्रा देता है, इसलिए उसका नाम है चंद्रमार। ठीक है, और उसका Prayojyanga जो है वो है मूल। Next is Gokshura, Tribulus terrestris, family है जाइगोफाइलासी फैमिली। गोक्षुर लघु पंचमूल और कंटक पंचमूल दोनों के द्रव्य है गोक्षुर। तो उसके फोटो को आप देखो तो इसका जो पत्र है वो चने की जो प्लांट होता है उसके पत्र जैसा है, इसलिए उसको चणद्रुम कहा गया।
इसका नाम है त्रिकंटक। तो त्रिकंटक क्यों? आप यहाँ पर देखो, ये जो कांटा दिया है ये तीन कांटा जो है वो ही ऊपर की तरफ दिख रहा है, इसलिए उसको त्रिकंटक कहते हैं। और ये हर एक कांटा जो स्वान के जो कैनाइन है, दंस्ट्रा means canine not tooth, any tooth cannot be called as canine, any tooth cannot be told as दंस्ट्रा। तो दंस्ट्रा का अर्थ क्या हुआ? कैनाइन को ही दंस्ट्रा कहते हैं। तो स्वान के कैनाइन जैसा है ये हर एक कांटा, इसलिए उसको स्वदंस्ट्रा कहे। स्वादु कंटक, तो ये कांटा भी मधुर रस विशिष्ट होता है और इससे इक्षु जैसा स्मेल आता है, इसलिए उसको इक्षुगंधिका कहते हैं। और वन में मिलने वाला श्रृंगाटक जैसा है, इसलिए उसको वन श्रृंगाटक कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया गोक्षुर। इससे जो केमिकल कंपोजिशन प्राप्त होता है वह है हर्मन और हर्माइन। गोक्षुर से कौन कौन से महाकषाय में रहा? मूत्र विरेचनीय महाकषाय, शोथहर महाकषाय, कृमिघ्न महाकषाय और अनुवासनोपग महाकषाय। Prayojyanga है उसका मूल और फल। Thank you, God bless you, wish you all the best for your exam.